Asalam O Allakum everyone, welcome back. Aj hum banane wale hain cheesy shawarma sandwich, वो भी घर के ingredients के साथ। कुछ भी बाज़ार का यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, आप होममेड बनाएं और झटपट से तैयार हो जाता है। चलें recipe की तरफ चलते हैं। एक पैन ले लें, इसमें आपने गरम करना है तीन चम्मच के करीब ऑयल। ऑयल अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप बटर बना भी डाल सकते हैं। अब इसके बाद हम इसमें शामिल कर लेंगे ज़ीरा, तकरीबन एक छोटा चम्मच। ज़ीरे को हम भून लेंगे, तकरीबन दो मिनट तक हम इस ज़ीरे को भूनेंगे। आंच आपने मीडियम रखनी है ताकि मसाला हमारा जले ना। इसके बाद हम डालेंगे आधा चम्मच के करीब इसमें लहसुन का पेस्ट। ये सिर्फ लहसुन का पेस्ट है, तो हमने, आप चाहें तो लहसुन को कट करके भी डाल सकते हैं। मैंने पेस्ट शेप में ऐड कर दिया है। इसे भून लेंगे तकरीबन दो मिनट तक, इससे ज़्यादा हम इसे नहीं भूनेंगे। दो मिनट भूनने के बाद हम इसमें शामिल कर देंगे हमारा बोनलेस चिकन है। हमने आधा किलो के करीब चिकन लिया था, बोनलेस था, उसकी क्यूब शेप मैंने खुद कट कर ली है। क्यूब शेप में इसने कट किया है ताकि दिखने में भी थोड़ा सा हमारा जो है cheesy shawarma अच्छा लगे। यहाँ पर हम चिकन को भूनेंगे। चिकन को हमने से तकरीबन दस मिनट तक भूनना है या कलर चेंज होने तक भून लें। ये जो पानी है ये चिकन के अंदर से निकला है, मैंने इसमें पानी ऐड बिल्कुल नहीं किया और ना ही हम इसमें पानी ऐड करेंगे। अब इसमें हम शामिल कर लेते हैं कुछ मसाले। सबसे पहले नमक जाएगा एक चम्मच। इसके अलावा डालेंगे हम इसमें लाल मिर्च पाउडर तकरीबन एक छोटा चम्मच। लाल मिर्च पाउडर के अलावा मैं इसमें लाल मिर्च कुटी हुई भी डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मसालों की मिकदार कम रखिएगा। इसके अलावा हम इसमें शामिल करेंगे चाट मसाला एक बड़ा चम्मच। यहाँ पर मज़ीद हम शामिल करेंगे हल्दी आधा चम्मच। अब इस सबको अच्छे से भून लेंगे ताकि चिकन और मसाले आपस में जो है मिक्स हो जाए और मसालों का टेस्ट चिकन के अंदर आ जाए। और हम जो है इसमें लेमन या फिर विनेगर भी ऐड कर सकते हैं अगर आप जिसमें खटास लाना चाहें तो। यहाँ पर मैं मिर्चें डाल रही हूँ दो रंग की, क्योंकि मेरे पास दोनों कलर अवेलेबल थे। अगर आपके पास नहीं है तो आप सिर्फ ग्रीन मिर्चें डाल सकती हैं। एक एक चम्मच के करीब मैंने डाल दी है ग्रीन मिर्चें और लाल मिर्च। अब इसमें डाल लेते हैं ऑलिव्स। ये ऑप्शनल है, एक चम्मच मैंने ऐड कर दिए हैं। घर में ही कटिंग कर ली थी तो कटिंग का इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप जिस तरह मर्ज़ी कटिंग कर लें इसकी, क्योंकि छोटे छोटे से होते हैं, मसाले के अंदर ही मिक्स हो जाते हैं, कटिंग इतनी ख़ास वाज़ेह नहीं हो पाती है। तो इसके अलावा हम इसमें कुछ वेजिटेबल डालेंगे। सबसे पहले डाल लेते हैं हम इसमें प्याज। प्याज एक मीडियम साइज़ की चॉप कर ली थी, वो इसमें शामिल कर दी है। आप इसमें मनपसंद सब्ज़ी डाल सकते हैं, आप इसमें टमाटर, गाजर या फिर मटर वगैरह भी शामिल कर सकते हैं। जैसा कि मटर का सीज़न आ रहा है तो हम इसमें मटर वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें सिर्फ प्याज डाली है। और इसके अलावा मैं इसमें डालूँगी शिमला मिर्च। शिमला मिर्च भी मैंने तकरीबन एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च ले ली थी, उसको भी मैंने क्यूब शेप में कट कर लिया है, क्योंकि मेरा चिकन क्यूब शेप में था इसलिए मैंने वेजिटेबल्स जो डाली हैं वो भी क्यूब शेप में ही कट की हैं। शेप का काफ़ी फ़र्क पड़ता है क्योंकि हम जब इसकी प्रेजेंटेशन करते हैं डिश की तो सेम शेप की वजह से काफ़ी अच्छा लगता है। केचप उतना डालें जितना आप डालना चाहती हैं। अगर आप इसमें थोड़ा सा सॉस रखना चाहती हैं तो केचप ज़्यादा डालें। मैं तकरीबन तीन से चार बड़े चम्मच इसमें शामिल कर चुकी हूँ। अब इसे मिक्स करेंगे।
मिक्स करने के बाद हमने इसे कवर करके पकाना है सिर्फ़ और सिर्फ आठ से दस मिनट तक, ताकि इसके अंदर का केचप और पानी जो है वो खुश्क हो जाए। हमने इसमें पानी नहीं रखना। अगर आप सॉस के तौर पे यूज़ करना चाहते हैं तो इट्स अप टू यू कि आप इसमें पानी रखना चाहते हैं कि नहीं। यहाँ पर तकरीबन लगभग मेरा चिकन अच्छे से पक चुका है और सॉस वगैरह भी इसमें अच्छे से जज्ब हो चुका है। हम चूल्हा बंद करके इसे ठंडा होने के लिए रखते हैं। दूसरी तरफ मैंने ले लिया है ग्रिल पैन। आप चाहें तो नॉर्मल पैन या तवा इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं ग्रिल पैन का इस्तेमाल सिर्फ़ और सिर्फ इसके ब्रेड के ऊपर लेयरिंग लाने के लिए कर रही हूँ। ब्रेड को हमने रख ली है। मीडियम फ्लेम पे गर्म करने के बाद हाथों से प्रेस करेंगे ताकि जो ग्रिल पैन की जो लेयर्स हैं या लाइंस हैं इसके ऊपर आ जाए, यानी कि एक थोड़ा सा चेंज आ जाए, दिखने में भी हमारा जो है cheesy shawarma sandwich अच्छा लगे। अब हम टर्न करेंगे तकरीबन पाँच मिनट एक साइड से और पाँच मिनट दूसरी साइड से सेकने के बाद हम इसमें लगा लेते हैं यहाँ पर मायोनीज़। मायोनीज़ होममेड है, आप चाहें तो बाज़ार की इस्तेमाल करें या फिर घर पर बना लें। वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, आपको मिल जाएगी कमेंट सेशन में। अब हम डाल लेते हैं मसाला जो कि हमने बना के रखा था। मसाला थोड़ा ठंडा हो चुका है तो वो इसमें डाल रही हूँ। ग्रिल पैन की आंच मैंने बिल्कुल हल्की कर दी है, वरना ये ब्रेड जो है सख्त हो जाएगी। ये शवारमा ब्रेड है, किसी भी मार्केट से इजीली अवेलेबल होती है। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि जैसी मैं न्यू वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन आए, आप ऐसी मज़े मज़े की रेसिपीज़ ट्राई करें और इन्जॉय कर सकें। यहाँ पे मोज़रेला चीज़ डाल रही हूँ। मोज़रेला चीज़ आपने तकरीबन इतनी डालनी है कि ये अच्छे से कवर हो जाए और इसके अंदर से चीज़ की लेयर्स जो हैं वो बाहर आए। अब हमने इसे जो है प्रेस कर देना है, दोनों साइड से सेकना है। सेकने के बाद मैं आपको सर्व करके दिखाऊंगी। लीजिए मज़ेदार हमारा cheesy shawarma sandwich तैयार है। वीडियो पसंद आए लाइक कीजिएगा, न्यू है सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।